नमस्कार साथियों, easy easy life YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम शुरू करने जा रहे हैं NCERT Class 6 का हिस्ट्री का बुक, की हिस्ट्री की बुक को शुरू करने जा रहे हैं, जिसका चैप्टर है क्या, कब, कहाँ और कैसे। एज वी ऑल नो कि Third Grade वैकेंसी RPSC के द्वारा 2nd Grade और 1st Grade को जारी कर दिया गया है। इनके फॉर्म भी ऑलमोस्ट भरे जा चुके हैं या किसी की तारीख एक्सटेंड कर दी गई है 2nd Grade की। अब इन, इनका जो सिलेबस आउट हुआ है, अगर हम उसको चेक करें अच्छे से तो हमें ये अच्छे से उसमें दिया गया है कि हमें NCERT को और, अ, Rajasthan के आर्ट एंड कल्चर के लिए हमें RPSC बुक्स को पढ़ना कितना ज़रूरी है। तो इसी सीरीज़ में हम Class 6 की NCERTs को शुरू कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं, इसके Chapter 1 से शुरू करते हैं, क्या, कब, कहाँ और कैसे। रशीदा जो एक बच्ची है वो सवाल करती है, ये बैठी अखबार पढ़ रही थी, अचानक इसकी निगाह एक सुर्खी पर पड़ती है 100 साल पहले। तो ये सोचने लग जाती है कि यह कोई कैसे जान सकता है कि 100 वर्ष पहले या इतने सालों पहले क्या हुआ था। तो अब देखा जाए, देखिए ये Class 6 की एक बच्ची की पिक दी गई है। इसका मतलब ये है कि हमें बच्चों की मेंटलिटी के अकॉर्डिंग कि उनके मन में कैसी जिज्ञासाएँ आती हैं उसको समझने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर हम जब जॉब में जाएंगे या सरकार हमें जब चयनित करेगी, जब हम सरकारी टीचर बनकर जाएंगे तो हमें भी इन्हीं स्कूलों में इन्हीं बच्चों को ही पढ़ाना है। तो हमें यहाँ पर बच्चों की समझ के अनुसार ही चलना है। NCERT में आप अप्लाइड चीज़ों को देखते हैं, जबकि आप RPSC में फैक्ट टू फैक्ट चीज़ों को पढ़ते हैं। ठीक है, तो हम ये कैसे पता लगाएं कि यह जानने के लिए कल क्या हुआ था, हम रेडियो सुन सकते हैं, टेलीविज़न देख सकते हैं, अखबार पढ़ सकते हैं, लेकिन यह जानने के लिए भी कि पिछले साल क्या हुआ था, हम किसी ऐसे व्यक्ति से भी बात कर सकते हैं जिसको उस समय के बारे में याद हो। लेकिन बहुत पहले क्या हुआ था, कई सौ साल पहले या हज़ारों साल पहले क्या हुआ था, ये कैसे जाना जा सकता है। अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं? अतीत के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है, जैसे लोग क्या खाते थे, क्या कपड़े पहनते थे, कैसे घरों में रहते थे। हम आखेटकों के बारे में, पशुपालकों, कृषकों, शासकों, व्यापारियों, पुरोहितों, शिल्पकारों, कलाकारों, संगीतकारों या फिर वैज्ञानिकों के जीवन के बारे में जानकारियाँ हासिल कर सकते हैं। इतना ही नहीं, हम ये भी पता कर सकते हैं कि उस समय बच्चे कौन से खेल खेलते थे, कौन सी कहानियाँ सुनते थे, कौन से नाटक देखा करते थे और कौन से कौन से गीत गाते थे, लोग कहाँ रहते थे। ये बताने के लिए हमें पहले पृष्ठ टू में, यानी पेज नंबर टू पे नर्मदा नदी का पता लगाओ, ये एक मानचित्र दिया गया है, इसके बारे में हम आगे देखने वाले हैं। कई लाख वर्ष पहले से लोग इस नदी के तट पर रह रहे हैं, यानी नर्मदा नदी के तट पर कई लाख वर्ष पहले से लोग रह रहे हैं। यहाँ रहने वाले आरंभिक लोगों में से कुछ कुशल संग्राहक थे जो आसपास के जंगलों की विशाल संपदा से परिचित थे, जो अपने भोजन के लिए जड़ों, फलों, जंगल के अन्य उत्पादों का यहीं से संग्रह किया करते थे। तो कुशल संग्राहक कौन थे? जो इन चीज़ों का संग्रह करते थे और जो जानवरों का शिकार यानी आखेट भी करते थे। अब तुम उत्तर पश्चिम की सुलेमान और किरथर पहाड़ियों का पता लगाओ। सुलेमान और किरथर पहाड़ियाँ कहाँ पे है? ये वर्तमान अफगानिस्तान का क्षेत्र है। कहाँ पर है? वर्तमान अफगानिस्तान का क्षेत्र है। यहाँ पर आठ हजार वर्ष पूर्व स्त्री पुरुषों ने सबसे पहले गेहूं और जौ जैसी फसलों को उपजाना आरंभ किया। इसके बाद भेड़, बकरी, गाय, बैल जैसे पशुओं को पालतू बनाना शुरू किया। ये लोग कहाँ रहते थे? गांवों में रहते थे। अब हमसे कहा गया है कि उत्तर पूर्व में गारो और मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियों का पता लगाओ। ये कुछ अन्य ऐसे क्षेत्र थे जहाँ कृषि का विकास हुआ और सबसे पहले जो चावल उपजाया गया था वो स्थान विंध्य के उत्तर में स्थित थे। अब हम इस मानचित्र को देखने वाले हैं। सबसे पहले तो हमसे कहा गया है कि गारो पहाड़ियों के बारे में देखो, है ना, तो ये गारो की पहाड़ियाँ हैं। सॉरी, पहले हमसे कहा गया कि सुलेमान और किरथर के बारे में देखो, तो अब हम किरथर की पहाड़ियों के बारे में देखने वाले हैं। ये हमारी सुलेमान और किरथर की पहाड़ियाँ हैं, है ना। इसके बाद हमसे पूछा जा रहा है कि अब हम किसको देखें, गारो पहाड़ियों और विंध्य पहाड़ियों की तरफ। ये हमारी गारो की पहाड़ियाँ निकलती हैं। ये देखिए, ये यहाँ से हमारी गारो की पहाड़ियाँ हैं और ये हमारी विंध्य की पहाड़ियाँ हैं यहाँ पे, है ना। ये ये यहाँ का रास्ता ऐसे जाता है। ये वो क्षेत्र है उत्तर में, है ना। इनके उत्तर में यानी कि विंध्य पहाड़ियों से गारो पहाड़ियों के बीच में का जो क्षेत्र है उत्तर का, जैसे ये नॉर्थ का एरिया है, यहाँ पर सबसे पहले क्या उपजाया गया था? चावल उपजाया गया था। ठीक है, अब आगे देखते हैं। मानचित्र पर सिंधु और इसकी सहायक नदियों का पता लगाने का प्रयास करो। सहायक नदियाँ किसे कहते हैं? जो एक बड़ी नदी में मिल जाती हैं। अब ये इंपॉर्टेंट लाइन है। लगभग सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे, किसके? सिंधु और उसकी सहायक नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले थे। गंगा और इसकी सहायक नदियों के किनारे और समुद्रवर्ती, समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व हुआ। यानी कि अगर हम इस मानचित्र को देखें तो हमारा ये जो क्षेत्र है ये सिंधु नदी वाला है ना, ये वाला, इसकी सहायक नदियां हैं ये पांचों, झेलम, चिनाब, रावी, सतलुज, व्यास। ये ये पांचों नदियों में ये सिंधु नदी वाला जो क्षेत्र है इनका विकास जो है वो कब हो गया था? सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व। और ये जो गंगा नदी वाला क्षेत्र है, ये जो गंगा नदी वाला है, ये जो यमुना नदी वाला जो क्षेत्र है, इसका इसके आगे जो आरंभिक नगर बने थे ये बने थे पच्चीस सौ वर्ष पहले। यहाँ पर बने थे सैंतालीस सौ साल पहले। यानी ये जो मोहनजोदड़ो, हड़प्पा जो हम आगे पढ़ने वाले हैं, इनका विकास इतने साल पहले हुआ। और गंगा नदी और यमुना नदी के आसपास का जो क्षेत्र था ये लगभग पच्चीस सौ साल पहले विकसित हुआ था, है ना। फिर है गंगा के दक्षिण में इन नदियों का जो क्षेत्र था, यानी गंगा के दक्षिण में इन नदियों के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में मगध, मगध को किसे कहते हैं? वर्तमान बिहार में एक पार्ट है, नाम से जाना जाता था। इसके शासक बहुत शक्तिशाली थे, उन्होंने एक विशाल राज्य की स्थापना की। देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना की गई थी, ठीक है। फिर लोगों ने सदैव उपमहाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक यात्रा की। कभी-कभी हिमालय जैसे ऊंचे पर्वतों, पहाड़ियों, रेगिस्तान, नदियों, समुद्रों के कारण यात्रा जोखिम भरी होती थी। फिर भी ये यात्रा उनके लिए असंभव नहीं थी। किनके लिए? लोगों के लिए। अतः कभी-कभी लोग काम की तलाश में तो कभी प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे। कभी-कभी सेनाएं दूसरे क्षेत्रों पर विजय हासिल करने के लिए जाती थी और इसके अतिरिक्त व्यापारी कभी काफिले में तो कभी जहाज़ों में अपने साथ मूल्यवान वस्तुएं लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे। धार्मिक गुरु लोगों को शिक्षा और सलाह देते हुए एक गांव से दूसरे गांव, एक कस्बे से दूसरे कस्बे जाया करते थे। कुछ लोग नए और रोचक स्थानों को खोजने की चाह में उत्सुकतावश भी यात्रा करते थे। इन सभी यात्राओं से लोगों के विचारों को एक दूसरे को जानने का अवसर मिलता था। आज लोग यात्रा क्यों करते हैं? एक बार फिर से एक मानचित्र एक को अगर देखें तो पहाड़ियाँ, पर्वत, समुद्र इस उपमहाद्वीप की प्राकृतिक सीमा का निर्माण करते हैं। कोई किसके? भारतीय उपमहाद्वीप की। हालांकि लोगों के लिए इन सीमाओं को पार करना आसान नहीं था। जिन्होंने ऐसा चाहा वे ऐसा कर सके, वे पर्वतों की ऊंचाई को छू सके, गहरे समुद्रों को पार कर सके। उपमहाद्वीप के बाहर से भी कुछ लोग यहाँ आए और यहीं बस गए। लोगों के इस आवागमन ने हमारी संस्कृत सांस्कृतिक परंपराओं को समृद्ध किया। कई सौ वर्षों से लोग पत्थर को तराशने, संगीत रचने और यहाँ तक कि भोजन बनाने के नए तरीकों के बारे में एक दूसरे के विचारों को अपनाते रहे हैं। अब हमारा क्वेश्चन यहाँ से निकल कर आता है, अपने देश के लिए हम प्राय इंडिया या भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द इंडस से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। ईरान और यूनान का पता हम एटलस में लगाएं। देखिए, आपके पास एक एटलस का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप किसी कंट्री की, किसी चीज़ की जियोग्राफी को समझ सकते हैं तो उसके इतिहास को जानना और आसान हो जाता है। तो मैप रीडिंग और एटलस का होना बहुत ज़रूरी है। लगभग 2500 वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु नदी, सिंधु को हिंदोज या इंदोज और इस नदी के पूर्व में स्थित भूमि प्रदेश को इंडिया कहा। और एक भरत नाम के, भरत नाम का जो प्रयोग है वो उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के एक समूह के लिए किया जाता था। यानी कि ये जो उत्तर और पश्चिम का जो एरिया है, यानी इतने एरिया में जो रहने वाले जो भरत नाम का कबीला था, भरत नाम का जो समुदाय था, इसकी वजह से हमारे देश का नाम भारत पड़ा है। इस समूह का उल्लेख संस्कृत की जो आरंभिक जो कृति है, यानी जो लगभग 3500 वर्ष पुरानी हमारी सभ्यता का एक जो महत्वपूर्ण ग्रंथ है ऋग्वेद, इसमें भी भरत नाम का उल्लेख मिलता है। बाद में इसका प्रयोग हमारे देश के लिए होने लगा। अतीत के बारे में कैसे जानें? अतीत की जानकारी हम कई तरह से प्राप्त कर सकते हैं। इसमें से एक तरीका है अतीत में लिखी गई पुस्तकों को ढूंढना और पढ़ना है। ये पुस्तकें हाथ से लिखी होने के कारण पांडुलिपि कहलाती हैं। पांडुलिपि आगे देखने वाले हैं हम। अंग्रेजी में पांडुलिपि का लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द है मैन्यूस्क्रिप्ट, जिसे लैटिन शब्द, लैटिन भाषा में इसका शब्द का होता है मेन्यू, जिसका अर्थ है हाथ, हाथ है, यानी मेन्यू को हाथ कहा जाता है। किस भाषा में? लैटिन भाषा में। और मैन्यूस्क्रिप्ट का मतलब होता है हाथ से लिखी गई लेख, लिखावट। ये पांडुलिपियां प्राय ताड़ पत्रों अथवा हिमालय में उगने वाले भुर्ज नाम पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी मिलती हैं। ये सीटेट में पूछा गया क्वेश्चन है कि पांडुलिपियां किस पे लिखी जाती थी, तो ये ताड़ पत्रों पर लिखी जाती थी या भुर्ज नाम के पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार किए गए भोजपत्रों पर लिखी मिलती हैं। ये एक एंशियंट पांडुलिपि है जो भुर्ज की छाल को तैयार करके उसके ऊपर लिखी गई हैं।
इतने वर्षों में इनमें से कई पांडुलिपियों को कीड़ों ने खा लिया और कुछ नष्ट कर दी गई। नष्ट किसने करी? कि हमारे यहाँ पे मुगल आए, फ्रेंच आए, पुर्तगाली आए, अंग्रेज़ आए, बहुत सारे लोग ऐसे जो अनगिनत जातियाँ हैं बाहरी, वो आई हैं जिन्होंने इस देश की धन संपदा, उनके लिटरेचर को नष्ट किया है। <clears throat> फिर भी कई ऐसी पांडुलिपियाँ आज भी सुरक्षित हैं। ये पांडुलिपियाँ मंदिरों और विहारों से प्राप्त होती हैं। इन पुस्तकों में धार्मिक मान्यताओं, व्यवहारों, राजाओं के जीवन, औषधियों, विज्ञान आदि सभी प्रकार के विषयों की चर्चा मिलती है। इसके अतिरिक्त हमारे यहाँ पर महाकाव्य, कविताएं, नाटक भी हैं। इनके, इनमें से कई संस्कृत में लिखे हुए मिलते हैं, जबकि अन्य प्राकृत व तमिल में है। यानी कि हमारे जो एंशियंट लिटरेचर जो हमें मिला है वो संस्कृत में लिखा हुआ है या प्राकृत और तमिल में लिखा हुआ है। प्राकृत भाषा का प्रयोग आम लोग करते थे। तो ये क्वेश्चन भी सीटेट में पूछा गया है कि प्राकृत भाषा का प्रयोग कौन करते थे या आम लोग किस भाषा का प्रयोग करते थे, तो प्राकृत भाषा का करते थे। हम अभिलेखों का भी अध्ययन करते हैं। अब अभिलेख क्या होता है? ऐसे लेख पत्थर अथवा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कीर्ण किए गए मिलते हैं। कभी-कभी शासक अथवा अन्य लोग अपने आदेशों को इस तरह उत्कीर्ण करवाते थे ताकि लोग उन्हें देख सकें, पढ़ सकें, उनका पालन कर सकें। कुछ अन्य प्रकार के अभिलेख भी मिलते हैं जिसमें राजा तथा रानियों सहित अन्य पुरुषों ने भी अपने कार्यों के विवरण उत्कीर्ण करवाए हैं। उदाहरण के लिए उदाहरण के लिए प्राय शासक लड़ाइयों में अर्जित विजयों का लेखा जोखा रखते थे। अब ये जो हम एक जो देख रहे हैं अभिलेख, ये जो अभिलेख है ये लगभग 2250 वर्ष पुराना अभिलेख वर्तमान अफगानिस्तान के कंधार से प्राप्त हुआ है। यह अभिलेख अशोक नाम के शासक के आदेश पर उत्कीर्ण करवाया गया था। इस शासक के विषय में हम अध्याय एट में पढ़ेंगे। जब हम कुछ लिखते हैं तब हम किसी लिपि का प्रयोग करते हैं। लिपियां अक्षरों अथवा संकेतों से बनी होती हैं। जब हम कुछ बोलते हैं या पढ़ते हैं तब हम एक भाषा का प्रयोग करते हैं। इस अभिलेख में प्रयुक्त होने वाली यूनानी तथा अरेमाइक निम्न दो लिपियों का तथा भाषाओं का उपयोग किया गया है। यानी कि ये जो अभिलेख है इसमें एक भाषा अलग है और दूसरी भाषा अलग है। इसमें यूनानी और अरेमाइक दो अलग लिपियां, दो अलग भाषाएं लिखी गई हैं। इसके अतिरिक्त अन्य कई वस्तुएं अतीत में बनी और प्रयोग में लाई जाती थी। ऐसी वस्तुओं का अध्ययन करने वाला व्यक्ति पुरातत्वविद कहलाता है। पुरातत्वविद का मतलब कौन होता है? आर्कियोलॉजिस्ट, इंग्लिश में हम बोलते हैं। आर्कियोलॉजिस्ट क्या होता है? जो एंशिएंट थिंग्स या जो भी चीज़ें हमें उत्खनन में मिलती हैं या किसी भी प्रकार से हमें पाई जाती हैं, कहीं पे से मिल जाती हैं, एंटीक चीज़ें जो होती हैं, जो पुरानी समय में बनी हुई होती हैं और प्रयोग में लाई जाती थी, उनका जो अध्ययन करते हैं वो आर्कियोलॉजिस्ट, पुरातत्वविद कहलाते हैं। पुरातत्वविद पत्थर और ईंट से बनी इमारतों के अवशेषों, चित्रों, मूर्तियों का अध्ययन करते हैं। वे औजारों, हथियारों, बर्तनों, आभूषणों तथा सिक्कों की प्राप्ति के लिए छानबीन तथा खुदाई भी करते हैं। इनमें से कुछ वस्तुएं पत्थर, पक्की मिट्टी और कुछ धातु की बनी हो सकती हैं। ऐसे तत्व कठोर तथा जल्दी नष्ट होने न होने वाले होते हैं। अब आप इस पिक्चर में देखिए, ये जो मटका बना हुआ है, इसके ऊपर जो मटका जो है वो लाल रंग का है, पक्की पका हुआ है आग में, और इसके ऊपर काले रंग से चित्रण किया गया है। ये एक चांदी का सिक्का है और एक मोहर है, है ना। इसी तरह से ये देखिए, एक प्राचीन नगर से प्राप्त पात्र, इस तरह के पात्रों का विश्व प्रयोग सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व होता था। आजकल भी मिलते हैं मटके ऐसे, है ना, हमारे घरों में होते ही हैं मिट्टी के बर्तन। फिर दाएं एक पुराना चांदी का सिक्का है। इस तरह के चांदी के सिक्कों का प्रयोग लगभग 2500 वर्ष पूर्व होता था और ये हमारे आज के सिक्कों से कैसा भिन्न है ये हम अच्छे से देख सकते हैं, है ना। पुरातत्वविद जानवरों, चिड़ियों, मछली की हड्डियां भी ढूंढते हैं। इससे उन्हें यह जानने में मदद मिलती है कि अतीत में लोग क्या खाते थे। वनस्पतियों के अवशेष बहुत मुश्किल से बच पाते हैं। यदि अन्न के दाने अथवा लकड़ी के जले टुकड़े मिल जाते हैं तो वे जले रूप में बचे रहते हैं। अब हम देखते हैं कि क्या पुरातत्वविदों को बहुधा कपड़ों के अवशेष भी मिलते होंगे। मतलब पांडुलिपियाँ मिलती हैं, बर्तन मिलते हैं, औजार मिलते हैं, हथियार मिलते हैं, सोने चांदी के मनकों के आभूषण मिल जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। तो ये सोचा जा रहा है कि क्या इनको कपड़े भी मिलते होंगे, क्योंकि सॉफ्ट होता है, कॉटन मटेरियल ही होता है ज़्यादातर, तो वो नष्ट हो जाता है धीरे धीरे, ग्रेजुअली नष्ट होता जाता है। पांडुलिपि पांडुलिपियों, अभिलेखों और पुरातत्वों से ज्ञात जानकारियों के लिए इतिहासकार प्राय स्रोत शब्द का प्रयोग करते हैं। सोर्स। इतिहासकार उन्हें कहते हैं जो अतीत का अध्ययन करते हैं। स्रोत के प्राप्त होते ही अतीत के बारे में पढ़ना रोचक हो जाता है, क्योंकि इन स्रोतों की सहायता से हम धीरे धीरे अतीत का पुनर्निर्माण करते जाते हैं। अतः इतिहासकार तथा पुरातत्वविद उन जासूसों की तरह हैं जो इन सभी स्रोतों का प्रयोग सुराग के रूप में अतीत की जानकारी का जानने का प्रयास करते हैं। अब पुराने समय में क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, जो चीज़ें मिली, ढूंढी गई पुरातत्वविदों द्वारा और इतिहासकारों ने उसका डिटेल एनालिसिस करके एक एक पूरा एक मैटर तैयार किया कि हाँ जी, इस इतने समय में ये ये लोग रहते थे, ऐसे रहते थे, इनका रहन सहन ऐसा था, ये खाते क्या थे, ये पीते क्या थे, ये काम कैसे करते थे, क्या काम करते थे, इनके मनोरंजन के साधन क्या थे। बहुत सारी ऐसी चीज़ों को इतिहासकार अपने तरीके से बताने की कोशिश करते हैं, जो जो चीज़ें सोर्स उनको अवेलेबल होते हैं उसके हिसाब से अपनी समझ के अनुसार, और ये हमारे लिए इंटरेस्टिंग हो जाता है जानना। अब हम देखते हैं कि अतीत एक या अनेक। क्या तुमने इस पुस्तक के शीर्षक के Hmare ateet पर ध्यान दिया है? अतीत शब्द का प्रयोग बहुवचन के रूप में किया जाता है। इस ऐसा इस तथ्य की ओर ध्यान देने के लिए किया गया है कि अलग-अलग समूह के लिए इस अतीत के अलग-अलग मायने थे। यही बात हमने अभी की। पशुपालकों तथा कृषकों का जीवन राजाओं तथा रानियों के जीवन से व्यापार तथा व्यापारियों का जीवन शिल्पकारों के जीवन से बहुत अलग था। जैसा कि हम आज भी देखते हैं, उस समय भी देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग लोग अलग-अलग व्यवहार रीति रिवाजों का पालन करते थे। उदाहरण के लिए जैसे आज भी अंडमान द्वीप के जो अधिकांश लोग हैं अपना जो भोजन है वो मछलियाँ पकड़कर, शिकार करके तथा फल फूल के संग्रह द्वारा प्राप्त करते हैं। इनके विपरीत शहरों में रहने वाले लोग खाद्य आपूर्ति के लिए अन्य व्यक्तियों पर निर्भर रहते हैं। इस तरह के भेद अतीत में भी होते थे। इसके अतिरिक्त एक अन्य तरह का भेद है, उस समय शासक अपनी विजयों का लेखा जोखा रखते थे। यही कारण है कि हम उन शासकों और उनके द्वारा लड़ी जाने वाली लड़ाइयों के बारे में काफ़ी कुछ जानते हैं, जबकि शिकारी, मछुआरे, संग्राहक, कृषक, पशुपालक जैसे आम आदमी अपने कार्यों का लेखा जोखा नहीं रखते थे। पुरातत्व की सहायता से हमें उनके जीवन को जानने में मदद मिलती है, लेकिन अभी भी इनके बारे में बहुत कुछ जानना शेष है। अब है तिथियों का मतलब। अगर कोई तुमसे तिथि के विषय में पूछे तो शायद उस दिन की तारीख, माह, वर्ष जैसे कि 2000 या इसी तरह का कोई और वर्ष बताओगे। जैसे अभी क्या चल रहा है, 2022 चल रहा है ना, 2022 चल रहा है। वर्ष की यह गणना ईसाई धर्म प्रवर्तक ईसा मसीह के जन्म की तिथि से की जाती है, है ना। यानी कि जब उनका ईसाई प्रभु यीशु का जन्म हुआ, ईसा मसीह का, उस जन्म वर्ष को जीरो से काउंट कर लिया गया, वन से काउंट कर लिया गया। जबकि देखा जाए तो दुनिया तो उनके पहले भी विद्यमान थी, लोग तो उनके पहले भी थे, लेकिन क्योंकि ब्रिटिशर्स का राज था लगभग पूरी दुनिया पर, तो इन्होंने यीशु यीशु मसीह के जन्म दिवस वाले दिन से ही इस दुनिया का प्रारंभ मान लिया है। तो इसका मतलब ये है कि हमारा जो युग चल रहा है उसको अभी 2022 साल हुए हैं। यानी कि अगर हम 2000 कहने का वर्ष कहें तो ईसा मसीह के जन्म के 2000 वर्ष के बाद से है। ईसा मसीह के जन्म के पूर्व की सभी तिथियां ईसा पूर्व, ईसा से पहले के रूप में जानी जाती हैं। इस पुस्तक में हम अपना 2000 को अपना आरंभिक बिंदु मानते हुए वर्तमान से पूर्व तिथियों का उल्लेख करेंगे। यानी कि अब हम जैसे जैसे हम पढ़ेंगे, इस 2000 को हम एक आधार वर्ष मानकर चलेंगे ईसा मसीह के जन्म में। अब इतिहास और तिथियां क्या चीज़ हैं? अंग्रेजी में हमें कभी-कभी बीसी देखने को मिलता है, जिसे हिंदी में ईसा पूर्व कहा जाता है। बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट, यानी कि हम कई बार एग्ज़ाम्स में अपने जो कोई डेट्स मेंशन करते हैं तो हम इसे बीसी कहते हैं। बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व। और कई बार हमने तिथियों से पहले एडी लिखा होता है हिंदी में ईस्वी, यानी कि जैसे अठारह सौ सत्तावन ईस्वी, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी, है ना, ये ईस्वी हैं, यानी कि एनी डोमिनी कहा जाता है इन्हें, ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से, यानी उनके जन्म के इतने सालों बाद ये सब हो रहा है। कभी-कभी एडी की जगह सीई लिखा होता है, सीई यानी कॉमन एरा, या फिर बीसी की जगह बीसीई लिखा होता है। बीसीई का मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा। हम इन शब्दों का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि विश्व के अधिकांश देशों में अब इस कैलेंडर का प्रयोग सामान्य हो गया है, जिसे ग्रेगोरियन कैलेंडर कहा जाता है। भारत में तिथियों के इस रूप का प्रयोग लगभग 200 वर्ष पूर्व आरंभ हुआ है, क्योंकि भारत में पहले कौन से कैलेंडर चलते थे फिर, क्योंकि इंग्लिश वाले तो अभी आए थे, ब्रिटिशर्स तो ज़्यादा वक्त मतलब 1600 से पहले ही आ गए थे, हालांकि 1600 में तो ईस्ट इंडिया ही आ गई थी, तो थोड़ा पहले आना शुरू हो गए थे और लगभग उन्नीस सौ सैंतालीस तक, साढ़े तीन सौ साल के आसपास तक ये यहाँ पर रहते हैं, है ना, 400 साल लगभग साढ़े तीन सौ साल ये यहाँ पर रहते हैं। और हमारे यहाँ पर तिथियों का जो प्रयोग है लगभग 200 साल पहले आरंभ हो गया था और हमने भी इसी को एडॉप्ट कर लिया। जबकि हमारे यहाँ पर कौन-कौन से चलते थे, एक तो चलता था शक संवत, है ना, और एक चलता है हमारे यहाँ पर विक्रम संवत, है ना। हमारे महीने अलग हैं, देसी महीने अलग हैं, चैत्र, वैशाख, आषाढ़, जेठ, ऐसे करके हमारे महीने आते हैं। और इनके और मुस्लिम में कौन से चलते हैं, हिजरी संवत चलता है इनके। लेकिन हमने किसको अडॉप्ट कर लिया है लगभग 200 साल पहले, हमने कर लिया है ग्रेगोरियन कैलेंडर को। फिर है कब कभी कभी अंग्रेजी के बीपी अक्षरों का प्रयोग भी होता है, यानी कि बिफोर प्रेजेंट, वर्तमान से पहले। अब अन्यत्र, जैसा कि हमने पहले पढ़ा, अभिलेख कठोर सतहों पर उत्कीर्ण करवाए जाते थे। इनमें से कई अभिलेख कई वर्ष पूर्व लिखे गए थे। सभी अभिलेखों में लिपियों और भाषाओं का प्रयोग हुआ है। समय के साथ साथ अभिलेखों में प्रयुक्त भाषाओं और लिपियों में बहुत बदलाव आ चुका है। विद्वान कैसे जान पाते हैं कि क्या लिखा था? इस प्रकार अज्ञात लिपि का अर्थ निकालने की एक प्रक्रिया द्वारा इसका पता लगाया जा सकता है। इस प्रकार अज्ञात लिपि को जानने की एक प्रसिद्ध कहानी उत्तरी अफ्रीकी देश मिस्र से मिलती है। लगभग पाँच हजार वर्ष पूर्व यहाँ पर राजा रानी रहते थे। ये देखिए कुछ आकृतियाँ सी बनी हुई हैं, है ना, इसको इन्होंने आइडेंटिफाई करने की कोशिश की है। इसको हम देखते हैं। मिस्र के उत्तरी तट पर रोसेटा नाम का एक कस्बा है। यहाँ से उत्कीर्णित एक पत्थर मिला है। इसके एक ही लेख पर तीन भिन्न भिन्न भाषाओं तथा लिपियों यानी यूनानी तथा मिस्री लिपि के दो प्रकार <coughs> लिखे गए हैं, तीन लैंग्वेज लिखी गई हैं। कुछ विद्वान यूनानी भाषा पढ़ सकते थे। उन्होंने बताया कि यहाँ राजाओं तथा रानियों के नाम एक छोटे से फ्रेम में दिखाए गए हैं, जिन्हें कारतूस कहा गया है। कारतूस किसे कहा गया है? एक छोटे से फ्रेम को कहा गया है जिसमें राजा रानियों के नामों को लिखा गया है। इसके बाद विद्वानों ने यूनानी तथा मिस्री संकेतों को अगल बगल रखते हुए मिस्री अक्षरों की समानार्थक ध्वनियों की पहचान की। जैसा कि तुम देख सकते हो, यहाँ एल अक्षर के लिए शेर, ए अक्षर के लिए चिड़िया के चित्र बने हैं। एक बार जब उन्होंने यह जान लिया कि विभिन्न अक्षर किन के लिए प्रयुक्त हुए, तो वे आसानी से भी अन्य अभिलेखों को भी पढ़ सके थे। अब हम यहाँ पर देखते हैं कुछ उपयोगी शब्द जो हैं। एक है यात्रा, पांडुलिपि यानी हैंड रिटन स्क्रिप्ट होती है, अभिलेख जो पत्थरों पर उत्कीर्णित लेख होते हैं, पुरातत्व जो एंशियंट थिंग्स होती हैं उन्हें पुरातत्व कहा जाता है, इतिहासकार, इतिहासकार वो जो इन पुरातत्व विशेषों का, चीज़ों का विश्लेषण करते हैं और एक पूरे समय सारणी को बनाकर हमें उनके बारे में जानकारी देते हैं। स्रोत, स्रोत कोई भी हो सकता है, चाहे वो अभिलेख हो, चाहे वो मोहरें हो, चाहे वो वहाँ के बर्तन हो, या कोई भी ऐसी चीज़ें जो हमें वहाँ पर मिलती हैं, चाहे वो पांडुलिपियाँ हों, वो सारे स्रोत होते हैं। अज्ञात लिपि का अर्थ निकालना, अज्ञात लिपि का अर्थ निकालना क्या हो गया कि हम किसी चीज़ को आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। नर्मदा घाटी, नर्मदा घाटी पर के पास क्या चीज़ सुमेलित करनी है हमें, चलो हम इसको मिलान करते हैं। <clears throat> देखो मगध क्या था? मगध हमारा पहला बड़ा राज्य था, ठीक है। सिंधु और इसकी सहायक नदियां क्या थी? ये थी हमारी प्रथम नगर, ठीक है। गंगा घाटी क्या थी? लगभग 2500 वर्ष पूर्व के नगर, ठीक है। सिंधु और इसकी सहायक नदियां, सिंधु और इसकी सहायक नदियों के आसपास क्या थे हमारे? आखेटक और संग्रहण केंद्र थे। और गारो पहाड़ियों के आसपास हमारे क्या थे? आरंभिक कृषि थी, है ना, गेहूं जो उपजाया जो था। यहाँ पर हम देखते हैं कि कृषि का जो आरंभ है ये क्या था, लगभग 8000 वर्ष पूर्व हुआ था। ये कुछ दोहराने के लिए महत्वपूर्ण तिथियां दी गई हैं। सिंधु सभ्यता के जो प्रथम नगर थे ये कौन से थे? लगभग सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व वाले। फिर है गंगा घाटी के नगर क्या थे, यानी कि ये थे मगध घाटी का बड़ा राज्य थे जो लगभग 2500 वर्ष पूर्व थे। और वर्तमान के जो है नगर या वर्तमान जो सभ्यता जो चल रही है लगभग 2000 वर्ष पूर्व से चल रही है, ईसा मसीह के जन्म दिवस के हिसाब से। पांडुलिपियां और अभिलेखों में एक अंतर बताना है। पांडुलिपियां क्या है? हाथ से लिखी हुई, और अभिलेख क्या है? ये पत्थरों पर उत्कीर्ण लिखे गए हैं, शब्द हैं या अक्षर हैं या चिन्ह हैं, है ना, मोहरों पर लिखे गए हैं। अब ये कुछ क्वेश्चन है, ये बच्चों के हिसाब से, उनकी बुक्स के हिसाब से दिए गए हैं। तो आज के लिए इतना ही। जुड़े रहिए इजी इजी चैनल के साथ।